पास एक पराथना लेके आए हैं, हमारे वहाँ पे एक जमीन का टुकड़ा है, छे कनाल कुछ मरले का है, और वो कुस्टोडियन लेंड है, वो कुस्टोडियन लेंड जो है, वो ही के एक निवासी शामलाल है, उन्होंने उस मकान को जगे को आकोपई किया हुआ है, और आदी किसी जगह उन्होंने वहाँ पे अपना मकान वहाँ बना दिया हुआ है, जब इन्होंने मकान का काम शुरू किया था, उस वक्त हमने अलग-लग डिपार्टमेंटों में जाके अपरोज किया था, कि एक कुस्टोडियन लेंड जो है, एक आदमी कैसे ग्रैब कर सकता है, कैस के बाद हम कुस्टोडियन आफिस में गए, हमारे पास सारा रिकार्ट पड़ा हुआ है, हमने अप्लिकेशन, दो चार बार अप्लिकेशन वहाँ पे दी हुई है, मगर उसके बावजूद वहाँ पे कोई अक्शन नहीं हुगा, वहाँ के कुस्टोडियन साब ने कहा जी, आप लोग जाईए, आपका हम काम कर लेंगे, वो उन्होंने आज की डेट में भी अभी उनकी कंस्ट्रक्शन पूरी नहीं हुई है, ताके कोई वहाँ पे कोई ऐसा कोई आपस में कोई दो गुट ना बिल जाएं, हम कम से कम पचास आदमी उस टाम कुस्टोडियन साब के पास गए थे, फार लिगल अक्शन के लिए, आज की डेट में जो दो कनाल कुछ मरले जगा बची ही है, और वो जो लैंड थी वो पहले ही, हमारे कामन परपस के लिए काम आती थी, जिसमें छोटे गरीब लोग हैं, उनकी बच्चों की शादियों पे वहाँ पे, टेंट ब लास्ट जे जो हमारा जे अब जो आपके बास आने का यही मकसद था, कि जो दो कनाल और कुछ मरले जो जगे बची हुई है, कहीं ऐसा नहों कि उनका कुछ प्लान हो, हमने यह सुना भी है, कि वो तार लगाने का परवंद कर रहे हैं, वो कह रहे थे कि यहां पे फैंसिंग कर देंगे, अगर वो फैंसिंग होनी है, तो छे कनाल के जो पूरा रखवा है, खसरा नमबर जो हमने यहां मैंसिंग किये हुए है, आपके प्रेसरलीज में, वो पूरी की पूरी छे कनाल जगा को ही फैंसिंग की जाए, और जो दो कनाल जगा है, उसमें हमें कोई अपती नहीं है, और जो जगे है, बची हुई जगे है, उसका हमें यह है कि हम उसको बच्चों का प्लेगरोंड बन जाए, कोई कम्मूनिटी हाल बन जाए, कोई पार्क बन जाए, जाते ताकि वो पूरे समाज के लिए काम आएगा.